वाहे गुरुजी का खालसा वाहे गुरुजी की फते तुसी वेख रहे हो कथा गुर्बानी विचार संगर जी गुरु अर्जन देव जी पन्जवी पाश्याई जीदा जीवन बरतांत अगेवदों दे होए शिरी गुरू अरजन देव जी ने अपने गुरू पिता जी दे बचन याद करके के साधी सेवा इना तीर था दी सेवा है अमरसरोवर दी सेवा उपरंत संतोक सर सेवा रम करन दा विचार बनाया इस सरोवर नो पहला शिरी गुरू रामदास जी ने अरम कराया सी इस दे पुटे होई टोई वे चमीदा पानी एकठा होया सी अते चार चफेरे बेरियां दे अते होर बिच्छां दे बहुत सारे बूटे खड़े सन सेवादी एह विचार पकी करके गुरू अरजन देव जी कुझ मक्खी सिखानो नाल लाके इस दे किनारे एक टाली हे ठान बैठे बहुत सारे मजदूर ते सिख सेवकानो सरोवर नो पुटन वास्ते ला दिता बड़े उत्साते प्रेम नाल प्रती दिन पुटाई हो रही सी के एक दिन मिट्टी दे बहुत हेटों एक गोला का रमाथ निकलया जिस विच एक जोगी समादी लाके बिटा होया सी गुरू जी ने उसनों मक्खन विच मलाके केसर कस्तूरी दी मालश उस दे सिर पैराते करा के उस दी समादी खुलाई जद समादी खुली ता उस जोगी ने बबाबुड़ा जी जो गुरू जी दे नाल उस दे समने खड़े सन पुछिया कि एक केड़ा जोग है अते आप कौन हो बाबा जी ने दस्या के एक कल जोग दा समाँ है अते शिरी गुरू नानक देव जी दी गदी उते पंज मे था एह गुरू अरजन देव जी खड़े हन एह गल सुनके जोगी ने किहा मेरा ताप पूरण हो गया है मेरे गुरू दा मेननो बचन होया सी के जद कल जुग दा समाँ आवेगा अते तूँ गुरू अवतार दे दर्शन करेंगा ताँ तेरी कलेान होएगी सो अज ओ समा आ गया है मेरे माननों शान्ती हो गई है इतने बचन करके जोगी ने हथ जोड के गुरू जी नो नमस्कार कीती अते अपना स्रीरत्या के परमपद नो प्राप्त हो गया उस उपरंत स्रोवर्दी कार बड़े उत्सा नाल हुंदी रही अते फगन सम्मत सोला सो पंताली विच संपूर्ण करके इसनू जल नाल पर दिता गया सिख संगता इस विच शनान करके सुख शान्ती नो प्राप्त हो नगिया जिस टाली हेठा बैट के गुरू जी स्रोवर्दी कार सिवा करूंदे हुंदेसन उत्थे गुर्दवरा टाली साहिब विद्दमान है उस उपरंत पाई मांच जिला जलंदर दे रहनवारा पीर नगाहे दा उपाशक सी सिखा पासो गुरू का जस सौन के एक वार अमरसा राया कुछ दिन गुरू जी दी कथा उपदेस सौन के इसने बेंती किती महराज मिनुवी अपनी सिखी बख्षो गुरू जी ने कहा पाई सिखी बड़ी कथन है तुम एक मुसल्मान पीर्दा उपशक हो के सिखी कमान नहीं सकेंगा सिखी नु तार ना ते कमोना बहुत कथन है पाई मंज ने कहा पाशा जी आप पक्षिश करोगे तां सिखी कमोनी कोई कथी नहीं होगी आप किर्पा करके सिखी दान बख्षो उस दी शर्दा ते प्रेमवे के गुरू जी ने उसनों सिखी दी रहत बहुत दस के कहा के अपने कर जाके पीर खाना ता के सिख संगता दी सेवा अते सातनामदा सिम्रन करया करो इसनाल अंत समय अनंद सरू प्रमात्मा विच लीन हो जाएगा पाई मांज एउप देश लेके कर चलया गया पीर खाना ता के सिख संगत दी सेवा अते सातनामदा सिम्रन करना लगा कोज समय उपरंत सिखी दी कोज रंगत प्राप्त करके पाई मांज फिर गुरू जी पास अम्रसर आ गया देन रात गुरू के लंगर दी अते संगत दी सेवा विच जोट गया लंगर वास्ती रोज जंगल विचो लकड़ां दी पंड़ लेऊनी अते संगत दे पंड़े मांजने अते होर जल पानी दी सेवा करनी एक देन जद पाई मांज लकड़ां दी पंड़ चोक के आरे हा सी पां काली बोली हनेरी आ गई जिस करके ओ होली होली तुरे आउंदा खूदी खुड़ विच डिग प्या उस खुड़ विच पानी थोड़ा ही सी जिस विच मांज अपने आपनू संबाल के सिर्थे लकड़ां दी पंड़ चोक के खड़ा गुरू गुरू करन लगगा जद इस गाल दा गुरू जी नू पता लगगा के पाई मांज खूव इच डिगा होया है गुरू गुरू जा परहा है ता आप जी दी तच्छिन ही नंगे पैरी उदर नू पाज तुरे पिछे सिख्वी रसे अते गुरू जी दा जोड़ा ते कुड़ा ला के पाज पै खूँ ते पौँच के जद गुरू जी ने रसे लमका के पाई मांज नू आख्या के इस नू फर के उपर आ जाओ ता मंजने के हा पहला गुरू के लंगर्दिया लकणा दी पंड काड़ लवो मैं पिछो निकलांगा उस दी शर्दा अंसार पहला लकणा दी पंड बाहर काड़ लेगई अते फिर पाई मनज आप रस्फार के बाहर निकलिया जद पाई मन्ज खूब चोबार आया तक गुरू जी ने परसान होके किया मन्ज असी तेरी प्रेम पावनाते बहुत परसान हा तू जो मंगना है मंगले तेरी काल थाई पै गई है मन्ज ने हथ जोड के बेंती कीती पाशा मेंनू सिख़्ी बख्षो अपने चरनादा प्रेम प्यार बख्षो पाई मन्ज दी ए शर्दा पूर्ण पेंती सुन के गुरू जी ने अती परसान होके उसनू अपनी जफी विच लेके किहा मन्ज प्यारा गुरूनू गुरू मन्ज प्यारा मन्ज गुरु का बोहिता जदलंगन हारा आप जी दे पवित्तर पावन शरीर ना लगन करके मन्ज नू रिद्या सिद्या प्राप्त हो गया गुरु जी तो इस तरह बक्षिश प्राप्त करके गुरु जी दी आग्या नाल पाई मन्ज अपने परवार विच्चों वाहि गुरु जी की फते